आएए देखते हैं इन्वेस्टर को किसमें ज्यादा कमाने को मिला ये शेर में या निफ्टी पिफ्टी इंडेक्स में 1-1 2014 को शेर प्राइस थी और इंडेक्स था 6 साल बाद शेर प्राइस थी और इंडेक्स था अगर हमें निफ्टी के मुकाबले बहुत ज्यादा कमाई करनी है तो हमारे स्टोक में चार बाते होनी चाहिए 1- लंबी यूदी में शेर प्राइस बढ़ती रहनी चाहिए 2- जब मार्केट में बड़ी गिरावट आती है तो हमारा स्टोक ज्यादा नहीं गिरना चाहिए निफ्टी के मुकाबले 3- जैसे ही मार्केट रिकवर होती है हमारा स्टोक तेजी से रिकवर भी करना चाहिए निफ्टी के मुकाबले 4. हमारा शेर अपने सेक्टर का टॉप शेर होना चाहिए इस वीडियो में हम देखेंगे कि हमारा शेर निफ्टी से बेटर है या नहीं यानि कि पहले तीन पॉइंट्स इस वीडियो में देखे जाएंगे अगर आपको सेक्टर का टॉप शेर चुनना है तो उस वीडियो की लिंक डिस्क्रिप्शन में दी गई है 1-1-2014 को एक लाग रुपए इस शेर में इन्वेस्ट किये 6 साल बाद 1-1-1-2020 को इस शेर में इन्वेस्ट किये हुए एक लाग रुपए हो गए मार्च में इस इन्वेस्ट में इन्वेस्ट में इन्वेस्ट किये हुए एक लाग रुपए हो गए मार्च 2020 में इस investment की value हो गई और current nifty 50 investment की value है share में appreciation ज़्यादा हुआ है इसलिए first point share ने जीत लिया है second point nifty ने जीता third point nifty ने जीता आधी match में किसने ज़्यादा run बनाए ये important है लेकिन match complete होने पर क्या scoreboard है ये सबसे ज़्यादा important है overall share जीता चार्ट में देखते है एक minute के लिए हमें ये भी सोचना चाहिए कि ये share और nifty का index जैसे पिछले साथ सालों में चले है वैसे ही अगर अगले साथ सालों तक चले तो उनकी value कहां पहुँचेगी ये ही एक लाख रुपे की अगर हमने 8% interest से fix deposit की होती तो आज उसकी value हो गई होती FD के 8% के मुकाबले nifty ने कितने percentage का return दिया ये share ने कितने percentage का return दिया stock market में अगर return ज़्यादा है तो risk भी ज़्यादा है ये आकड़े देखकर अगर किसी को विचार आए कि मैं bank FD तोड़कर share खरीद लूँ तो उसके लिए ये है अगला chart जो 1-1 2020 से 31st March 2020 का है ये comparison है 1st January 2020 से आज तक की ये comparison है 1st October 2020 से आज तक की ये comparison है 1st December 2020 से आज तक की ये comparison है Thank you